When you see me in the street, soldier, salute me. You just a groupie. Oh, you.
So guys welcome back to another video. तो इस वीडियो में भी आपको हिप हॉप का अपडेट्स दूंगा, तो वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक जरूर देखना। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेंगे हसल 2.0 का कंटेस्टेंट पैंथर भाई के बारे में। तो पैंथर भाई का एक पॉडकास्ट आया है जिसके अंदर उन्होंने हसल 03 को लेकर क्या कहा है आप लोग खुद ही सुन लो।
भाई अभी उसका बताओ, जैसे अभी हसल की ही बात हो रही थी, तो आपको क्या लगता है हसल थ्री इतना मतलब आपको ज्यादा रिस्पॉन्स नहीं मिला लोगों को, मतलब लोगों को ज्यादा पसंद क्यों नहीं आया, क्या वजह हो सकती है?
भाई हसल टू हसल टू है, उसका लेवल उसका लेवल नहीं टच कर पाएगा कोई, मतलब ग्रेटनेस है वो हसल टू, समझ रहे हो आप। आर्टिस्ट देख लो आप, सब कुछ है। हसल थ्री भी अच्छा था, I like all the season, क्योंकि एक वो एक ऐसी चीज कर रहे हैं जो शायद कोई नहीं कर रहा, टीवी चैनल कोई मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं कर रहा हिप हॉप को इतना प्रमोट जितना।
भाई लेकिन फिर उन्होंने वही वही कर दिया ना जो बाकी शोज के साथ कर रहे हैं, हसल को भी थोड़ा सा।
थोड़ा सारे गामा पा टाइप बना दिया उन्होंने, सिंगिंग सिंगिंग ज्यादा कर दी, मतलब कि नॉर वो rap rap जो कोर जो हसल टू में था वो नहीं, वो मतलब मेन वो नहीं था फोकस।
भाई क्योंकि हम लोग नहीं थे ना।
<laughs> ये भी कह सकते हैं।
<laughs> हसल टू से तो सबका बहुत लगाव है मेरे को लगता है, क्योंकि हसल टू से गाने हो गया, आर्टिस्ट हो गए, और जो काइंड ऑफ म्यूजिक हम लोगों ने पुट आउट करा था वो टीम वर्क और वो एक एक आर्टिस्ट का म्यूजिक, ठीक है, उस पर ऐसा नहीं है कि एक आर्टिस्ट सिर्फ फटा हो, दो आर्टिस्ट सिर्फ फटे हो, सारे आर्टिस्टों का म्यूजिक एक्सेप्ट हुआ है, मेरे गाने एक्सेप्ट हुए हैं, पैरा, स्क्वायर, स्पेक्ट्रा, सृष्टि, मतलब सब, सबको प्यार मिला है।
बाकी पूरा पॉडकास्ट का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग जाके पॉडकास्ट को चेक कर लेना पूरा। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे emiway भाई के बारे में। तो emiway भाई का जो ट्रैक आने वाला था हेलक भाई के साथ, उनका एल्बम के अंदर से वो ट्रैक आ चुका है ऑफिशियल म्यूजिक वीडियो के साथ, जिसका लिंक आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जाके चेक कर लेना। और अगर पहले से सुन लिया है तो comment में बताना आप लोगों को वो ट्रैक कैसा लगा। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे badshah भाई के बारे में। badshah भाई का जो ट्रैक आया है अभी डाकू, वो एक दिन के अंदर टॉप सॉन्ग्स इंडिया के चार्ट पे 187 नंबर पे रैंक कर रहा है। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं badshah भाई को। सो गाइस इस वीडियो तो इतना ही, मिलता है एक नई वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye take care.